हेलो दोस्तों यूनेक्स्ट में आपका स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने बाले है यूपी ट्रिपल सी पीटी दो हजार बाईस एक जैम जो की 15 और 16 अक्टोबर को हुआ है उससे रिलेटेट कुछ अपडेट्स है आपके आंसर की को ले करके त साथ ही साथ हम लोग AGTA की न्यू वेकिंसी के बारे में भी बात करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले कहोंगे कि अगर आप चैनल पे नए हैं पहली वार बिजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी लिजिए तो चलिए हम लोग देख लेते हैं आज की जो भी अपडेट है उसको तो सबसे पहले हम लोग UPSS-C PET एक्जाम के बारे में बात करें तो आप सब ने जिसने भी PET एक्जाम दिया है तो आप सब को बता दे कि कल शाम को UPSS-C ने इसका आंसर की जारी कर दिया है स इतने भी शिफ्ट में पेपर हुए है 15 और 16 को 1st और 2nd शिफ्ट सारे शिफ्ट का जो है आपका यहाँ पर आंसर की जारी कर दिया गया है बीस तारीक का यह डेट है आप यह देख रहे हैं और चलिए हम लोग आप और देख लेते हैं यह देखिए सारे यहाँ पर इस बाल जाएगा तो आप सबको मैं यही कहूंगी कि आप लोगों ने जिन्होंने भी डाउनलोड कर लिया है या फिर अभी नहीं किया है तो जाके आप अपना आंसर की रेखिए और आंसर की मिलाने के बाद आप हमें कमेंट करके जरूर बताईए कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं कितने क्वेस्टेंस आपके सही हुए हैं और अब हम लोग बात कर ले एजी टीए की जो न्यू वेकिंसी आनी है क्योंकि आप सब बार बार पूछते रहते हैं कि इसकी वेकिंसी कब आएगी और इससे रिलेटेड कोई वीडियो अभी आभी नहीं रहे हैं क्योंकि आप आप सब को बता दे कि इससे रिलेटेड वीडियो आने लगेंगे तो जो आपकी वेकिंसी आने वाली है इसके लिए जो पी इटी 2022 का कट आफ है वो कितना रहेगा इस पे हम लोग तब चर्चा करेंगे जब आपका ये जो एंसर की है मिलाने के बाद आप हमें कमेंट करके बताईए एक आइडिया लग जाए कि आप सब के कितने माक्स बन रहे हैं तो उस हिसाब से फिर हम लोग इसके कट आप पे चर्चा करेंगे तो आज शाम को जो है इस पे एक डिटेल वीडियो आने वाला है आज शाम को हम लोग मिलेंगे और इसी पे बात करेंगे कि इसका जो है आपका कितना जाएगा कट आप तब तक अगर आप सब के मन में कोई डाउट है तो आप लोग हमें कमेंट करके बताईए फिर हम लोग शाम को इन सारे टॉपिक्स पे बात करेंगे तो दोस्तों AGTA 2022 की जो वेकिंसी है वो आएगी बहुत जल्दी आएगी क्योंकि सब अगले वीडियो में शाम को मिलते है तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग